नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। आप सभी का स्वागत अभिनंदन है शिक्षक भर्ती के चैनल यूट्यूब फैमिली शिक्षकों के परिवार Jaiswal Coaching Center पर। पावर्ड बाय शिक्षा ही प्रकाश है। शिक्षा में ज्ञान देती है, संस्कार देती है और यही शिक्षा का प्रचार प्रसार आने वाले आपके शिक्षक प्लेटफॉर्म की बात करेंगे, शिक्षक प्रोफेशनल की बात करेंगे, आपको करना है। और साथियों, हम आज की क्लास में महत्वपूर्ण लाजवाब क्वेश्चन करने जा रहे हैं। बाल विकास शिक्षा शास्त्र की ये क्लास नंबर आपकी 44 नंबर क्लास है और इस क्लास में साथियों 30 महत्वपूर्ण लाजवाब क्वेश्चन करेंगे जो आपके 30 प्रश्नों में से एक दो नंबर इसी क्लास में कंफर्म कर देंगे। जी हाँ दोस्तों, जब आप ये 30 प्रश्न देखेंगे तो आपको लगेगा वाह क्या वीडियो था, क्या क्लास था, ये क्या प्रश्न थे। तो वीडियो को अंत तक जरूर बने, 30 प्रश्न जरूर अटेंड करें। इसके पहले हम 43 नंबर क्लास जो है आपको ऑलरेडी कंप्लीट हो चुकी है वीडियोज, आपको जो है प्लेलिस्ट मिल जाएगा 2500 महत्वपूर्ण प्रश्नों का बाल विकास का, और आई बटन पे आपको लिंक भी दे दिया जाएगा। प्रत्येक क्लास फ्री ऑफ कॉस्ट है क्योंकि ये राष्ट्रहित में टीटी फैमिली है, शिक्षकों का परिवार है, आपका परिवार है। चलिए शुरुआत करते हैं प्रथम प्रश्न की। 30 में से आप लोगों का जो भी फीडबैक हो, 15 प्लस हो, 20 प्लस हो या 25 एबव, जितना भी आप लोग स्कोर हो, आप लोग अपना कमेंट फीडबैक कर सकते हैं। प्रथम प्रश्न है साथियों, एक परिस्थिति में अर्जित ज्ञान दूसरी परिस्थिति में उपयोग क्या कहलाता है? मान लीजिए एक परिस्थिति में आपने जो चीज़ अर्जित ज्ञान किया है वही दूसरी परिस्थिति में उसका उपयोग कर रहे हैं। तो सीखने की विधियाँ, सीखने का स्थानांतरण, सीखने में पठार, सीखने में रुचि, सभी कमेंट कीजिएगा। तो एक परिस्थिति से अर्जित ज्ञान दूसरी परिस्थिति में उपयोग कहलाता है, क्या कहलाएगा? मान लीजिए जो आपने डीएड बीएड में जो आपने सीखा है, जो आपने पढ़ा होगा डीएड बीएड में, वह आपका काम अब इस भर्ती तैयारी करने में थोड़ा बहुत आ रहा है, कंसेप्ट आपने पढ़ा होगा क्योंकि वही pedagogy वहाँ पे भी थी, यहाँ पे भी थी, थोड़ा क्वेश्चन हार्ड किया करे लेकिन सभी मिलता जुलता है। तो यही चीज़ है, जो आपने डीएड बीएड में अर्जित ज्ञान किया वही अब जो अभी एग्जाम की तैयारी दूसरी परिस्थिति चल रही है उसमें उपयोग कर रहे हैं, अर्थात सीखने में स्थानांतरण का हो रहा है। बी ऑप्शन सही हो जाएगा। दूसरा प्रश्न है जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण लाजवाब प्रश्न पूछा गया है। I hope आप लोगों का फीडबैक सर्वोपरि होगा, सर्वमान्य होगा, सभी प्यार में फीडबैक करेंगे। प्रत्येक भाई बहन गृहिणी जिनका सपना है गवर्नमेंट टीचर बनना, अध्यापक अध्यापिका बनना। साथियों, अधिगम स्थानांतरण के द्वितत्व सिद्धांत के प्रवर्तक कौन है? थार्नडाइक, स्पीयरमैन, जड़ या गिलफोर्ड की बात करेंगे। सभी कमेंट कीजिएगा। तो आप सभी लोग जानते समझते हैं, आप लोग ज्ञानी सर्वज्ञ व्याख्याता लोग हैं। कमेंट आ चुका है, फीडबैक आ चुका है, क्योंकि आपका कमेंट जो होता है सर्वोपरि होता है, सर्वमान्य होता है।
तो कौन सा ऑप्शन आप चूज किए हैं, सभी लोग फटाफट यहाँ पे कमेंट करेंगे। और कमेंट भी आ चुका है मेरे ख्याल से। I hope आप लोग अच्छे तरीके भी कमेंट किए होंगे, सही ऑप्शन को चूज किया होगा। क्या आपने थॉर्नडाइक को चूज किया है, क्या आपने स्पीयरमैन को चूज किया है, क्या आपने जड़ को चूज किया है, क्या आपने गिलफोर्ड को चूज किया है? सभी लोग बताइएगा। कमेंट भी आ चुका है, फीडबैक आ चुका है। तो हम राइट ऑप्शन की बात कर रहे हैं, किसकी बात कर रहे हैं? थॉर्नडाइक महोदय की बात करेंगे, स्पीयरमैन। तो बहुत सारे का जो है स्पीयरमैन का यहाँ पे आ रहा है कि स्पीयरमैन सही होना चाहिए। तो I hope आप लोगों का स्पीयरमैन जो ऑप्शन चूज किया है सही हो जाएगा। चलिए बात करते हैं अगले प्रश्न की, सभी लोग कमेंट कीजिएगा। अगला प्रश्न दोस्तों आप लोगों की स्क्रीन पर पूछा जा रहा है कि सीखने, सीखे हुए ज्ञान, कौशल या विषय का अन्य परिस्थितियों में उपयोग करने को क्या कहते हैं। जो आपने सीखा हुआ ज्ञान है, कौशल है, विषय अन्य विषय पर या अन्य परिस्थिति में उसका उपयोग कर रहे हैं, तो यह, ये जो उपयोग करना होता है वह प्रेरणा कहलाता है, सीखने में स्थानांतरण कहलाता है, भगनासा कहलाता है या चिंता कहलाता है। तो अभी हमने पढ़ा है साथियों, क्या पढ़ा है कि सीखे हुए ज्ञान को कौशल विषय अन्य परिस्थितियों में उपयोग करने को क्या कहा जाता है, सीखने का स्थानांतरण कहा जाता है। और जैसे हमने पिछले क्वेश्चन में पढ़ा कि अधिगम स्थान के द्वितत्व के सिद्धांत के प्रवर्तक की बात करेंगे, तो आपको सभी को पता होगा बुद्धि से संबंधित एक या दो प्रश्न जरूर आपके एग्जाम पर पूछा जाता है। अर्थात बुद्धि के सिद्धांत की बात कर रहे हैं, एक कारक के सिद्धांत की बात कर रहे हैं, वन फैक्टर या एक कारक सिद्धांत, इसके प्रतिपादक सभी को पता होगा हम किसके बात कर रहे हैं। एक कारक सिद्धांत की बात करेंगे तो प्रोफेसर बीने की बात कर रहे हैं। और इस सिद्धांत के समर्थक कौन-कौन हैं, तो श्रेय इनका टर्मन, ईस्टन, एबिंगहास जैसे मनोवैज्ञानिकों का है। मनोवैज्ञानिकों का मत है कि बुद्धि एक कैसा है, तो बुद्धि हमारा एक कैसा होता है, अविभाज्य है। ध्यान दीजिएगा, बुद्धि को भाजित नहीं किया किया जा सकता, तो बुद्धि हमारा अविभाज्य है, ये भी आपको नोट कर लेना है। अर्थात इस सिद्धांत के अनुसार बुद्धि को एक शक्ति या कारक के रूप में माना गया है। और बात करेंगे द्विकारक सिद्धांत की बात कर रहे हैं, तो सभी को पता होगा द्विकारक सिद्धांत अर्थात द्वितत्व सिद्धांत की स्पीयरमैन की बात करेंगे। और बहुकारक सिद्धांत की किसकी बात कर रहे हैं, सभी को पता होगा इसके समर्थक थॉर्नडाइक है, बहुकारक सिद्धांत। इस सिद्धांत के अनुसार कई तत्वों का समूह होता है और प्रत्येक तत्व में कोई सूक्ष्म योग्यता निहित होती है। तो एक कारक में कौन-कौन हो जाएगा, बिने, टर्मन, स्टर्न हो जाएगा। ध्यान दीजिएगा, एक कारक में बिने, टर्मन, स्टर्न, द्विकारक में स्पीयरमैन, त्रिकारक में आपका थॉर्नडाइक, या बहुकारक में। प्रतिदर्श का सिद्धांत अगर पूछा जाए, प्रतिदर्श का सिद्धांत जो होता है वह हम बात करेंगे थॉमसन महोदय की बात करेंगे। समूह कारक के जब भी बात की जाती है तो नाम आता है थर्स्टन महोदय की बात करेंगे। समूह कारक की जब भी बात की जाती है तो हम किसकी बात करेंगे? थर्स्टन महोदय की बात करेंगे। पदानुक्रमिक सिद्धांत या त्रिआयामी जब भी बात की जाती है तो जेपी गिलफोर्ड की बात करेंगे। किसकी बात करेंगे? जेपी गिलफोर्ड की। और तरल ठोस बुद्धि का सिद्धांत जो होता है हम बात करेंगे आरवी कैटल। जब भी तरल ठोस की बात करें आरवी कैटल का नाम आएगा। और बहुबुद्ध सिद्धांत होता है हावर्ड गार्डनर। बहुबुद्ध का सिद्धांत जो होता है हावर्ड गार्डनर। I hope आप लोग समझ गए होंगे। आइए देखते हैं अगला प्रश्न। सीखे हुए ज्ञान कौशल विषय का अन्य परिस्थितियों में उपयोग क्या कहा जाता है? हम पढ़ चुके हैं, सीखने का स्थानांतरण कहा जाता है। अगला प्रश्न है, जब पूर्व का अधिगम नई परिस्थितियों के सीखने को बिल्कुल प्रभावित नहीं करता है तो क्या कहलाएगा? यानी जो पूर्व का अधिगम है, जो हमने सीखा है और नई परिस्थितियों के सीखने को बिल्कुल प्रभावित नहीं कर रहा है, जो हमारा पूर्व अनुभव है काम ही नहीं आ रहा है, बिल्कुल प्रभावित नहीं कर रहा नए में, तो ये क्या कहलाएगा? अधिगम का शून्य स्थानांतरण, अधिगम का निरपेक्ष स्थानांतरण, अधिगम का सकारात्मक या अधिगम का नकारात्मक। देखिए, कोई प्रभावित नहीं कर रहा है, न निगेटिव कर रहा है ना पॉजिटिव कर रहा है, ना ही नकारात्मक होगा ना ही सकारात्मक होगा ना ही निरपेक्ष होगा, अर्थात अधिगम का स्थानांतरण जो है शून्य हो रहा है क्योंकि बिल्कुल प्रभावित नहीं कर रहा, इसलिए आपका पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न। एक बालक जो साइकिल चलाना जानता है, मोटर बाइक चलाना सीख रहा है, तो यह उदाहरण हो सकता है क्षैतिज अधिगम अंतरण का, ऊर्ध्व अधिगम अंतरण का, द्विपार्श्विक अधिगम अंतरण का या कोई भी अधिगम अंतरण का नहीं होगा। तो एक बालक जो साइकिल चलाना जानता है, मोटर बाइक चलाना सीख रहा है, तो यह उदाहरण कैसा होगा? ऊर्ध्व अधिगम अंतरण का। और हमने एक क्वेश्चन और भी किया था पिछले क्लास में कि कोई बालक स्कूटर चलाना सीख रहा है तो फोर व्हीलर चलाना सीखे तो वह कैसा हो जाएगा। ठीक है, वो एक प्रश्न पिछले क्वेश्चन का था, लेकिन इसमें क्या पूछा गया है? एक बालक जो साइकिल चलाना जानता है, मोटर बाइक चलाना सीख रहा है, तो यह उदाहरण हो जाएगा ऊर्ध्व अधिगम अंतरण का हो जाएगा। अगला प्रश्न है, सीखने की प्रक्रिया में सीखने का स्थानांतरण हो सकता है, सकारात्मक हो सकता है, नकारात्मक हो सकता है, शून्य हो सकता है या ये सभी हो सकते हैं। तो सीखने की प्रक्रिया में सीखने का स्थानांतरण कैसा हो सकता है? तो सकारात्मक, नकारात्मक, शून्य दोनों हो सकता है, तो अर्थात तीनों हो जाएंगे, अर्थात ये सभी वाला ऑप्शन हमारा डी ऑप्शन सही हो जाएगा। I hope सभी प्यारे मित्र अच्छे तरीके से प्रत्येक क्लास को अटेंड कर पा रहे होंगे। प्रत्येक प्रश्न का आप लोगों का फीडबैक मिल रहा है। बहुत बहुत धन्यवाद प्रत्येक भाई बहन गृहिणी शिक्षक बंधु का।
एक बच्चा ऊनी खेलने के लिए एक नया तरीका सीखने में असमर्थ है क्योंकि वह पहले से ही अलग नियम सीख चुका है। इसका क्या कारण हो सकता है? सहज पुनः प्राप्ति, पृष्ठोन्मुखी अवरोध, अग्रोन्मुखी अवरोध या विलंबित प्रभाव। देखिए प्रश्न को समझ लीजिएगा। एक बच्चा ऊनी खेलने के लिए एक नया तरीका सीखने में असमर्थ है क्योंकि वह पहले से ही अलग नियम सीख चुका है, मतलब जो हमने पहले पढ़ चुका है। और यही प्रश्न हम आपको कर चुके हैं कई बार, क्लास में रिपीट करते रहे, दो तीन दस बार बारह बार, तो क्या हो, इसका कारण क्या हो जाएगा? मतलब अग्रोन्मुखी अवरोध की बात करेंगे, ठीक है, सी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से क्या होगा यदि पहले कार्य की उत्तेजना दूसरे कार्य में समानता से अधिक है? प्रश्न को समझ लीजिएगा। यदि पहले कार्य की उत्तेजना जो है दूसरे कार्य में समानता से अधिक हो, कोई भी स्थानांतरण नहीं होगा, स्थानांतरण का विस्तार न्यूनतम होगा, स्थानांतरण का विस्तार कम होगा या स्थानांतरण का विस्तार अधिक होगा। देखिए मान लीजिए आप ctet का दो स्टेज में पेपर होता है, सभी को पता होगा। पहले स्टेज माने पहले कार्य में आपकी जो ctet exam की उत्तेजना थी, ठीक है, दूसरे कार्य में समानता से अधिक थी, यानी पहले कार्य से अधिक आप करेंगे तभी आप सुपर टेट आपका निकल पाएगा, सुपर टेट टी टी, ठीक है। मतलब क्या हो गया, स्थानांतरण का विस्तार अधिक होगा, अर्थात डी ऑप्शन सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न जो कि बहुत ही लाजवाब प्रश्न पूछा गया है। स्तंभ ए स्तंभ बी दिया गया है और इसको हमें मिलान करना है। एनिमल इंटेलिजेंस की बात करेंगे, पुनर्बलन की अनुसूची, सार सारगर्भिता का नियम, अनुकूलन, गेस्टाल्ट, जीन पियाजे जी, थॉर्नडाइक, स्किनर। देखिए एनिमल का जब भी नाम आता है आप सभी को पता होगा हम किसकी बात कर रहे हैं, बाकी ऑप्शंस भी दिए गए हैं, ठीक है, ए बी सी डी ये हमारे ऑप्शंस दिए गए हैं। तो देखिए जब भी आप सभी को पता होगा एनिमल इंटेलिजेंस की अगर बात करते हैं तो थॉर्नडाइक महोदय का नाम आ जाता है, आता है कि नहीं आता है, नोट कर लीजिएगा। अगर जब पुनर्बलन की अनुसूची की बात करते हैं तो स्किनर महोदय का नाम आ जाता है, और सारगर्भिता के नियम की अगर बात करते हैं तो गेस्टाल्ट का नाम आता है, और अनुकूलन का सभी को पता होगा हम किसकी बात कर रहे हैं, जीन पियाजे जी की बात करते हैं। अर्थात इंटेलिजेंस का हो जाएगा थॉर्नडाइक, पुनर्बलन का हो जाएगा स्किनर, क्या मैं सही कह रहा हूँ? और आपका जो सारगर्भिता का वह हो जाएगा गेस्टाल्ट और अनुकूलन को हो जाएगा जीन पियाजे जी, अर्थात हमारा डी ऑप्शन सही हो जाएगा। I hope समझ पाए होंगे आप लोग प्रश्न को। आइए देखते हैं अगला प्रश्न। अधिगम का व्यवहारिक सिद्धांत इनमें से कौन होगा? संबद्ध प्रतिक्रिया का सिद्धांत, स्किनर का क्रिया प्रसूत अधिगम का सिद्धांत, प्रबलन का या उपरोक्त सभी। देखिए अधिगम का व्यवहारिक सिद्धांत पूछा जा रहा है, तो व्यवहारिक सिद्धांत संबंध में भी व्यवहार होना चाहिए। क्रिया प्रसूत अधिगम का सिद्धांत ये तो सभी को पता होगा व्यवहार से संबंधित है, और प्रबलन भी आपका व्यवहार से संबंधित है। तो अधिगम का व्यवहारिक सिद्धांत ये हमारे तीनों हो जाएंगे, अर्थात उपरोक्त सभी डी ऑप्शन सही हो जाएगा।
अगला प्रश्न है इलेवेंथ नंबर प्रश्न जो आप लोगों की स्क्रीन पर है कि एस ओ आर किसके द्वारा प्रस्तावित किया गया था। एस ओ आर बॉन्ड आपने पढ़ा होगा, एस ओ आर सूत्र वाटसन द्वारा, कोफा द्वारा, कोहलर द्वारा, वुडवर्थ द्वारा। तो एस ओ आर किसके द्वारा प्रस्तावित किया गया है? आप सभी लोग जानते हैं हम किसकी बात कर रहे हैं, वुडवर्थ महोदय की बात कर रहे हैं। नोट कर लीजिएगा, ऑप्शन नंबर डी की बात करेंगे। S O R Samuel organism response की बात करेंगे नामक सिद्धांत को अमेरिकी मनोवैज्ञानिक रॉबर्ट वुडवर्थ ने प्रस्तावित किया था। अगला प्रश्न है, अधिगम सिद्धांत माता-पिता की भूमिका को उनके बच्चे के विकास में कैसे चिन्हित करते हैं? प्रशिक्षकों के रूप में, शिक्षकों के रूप में, भागीदारितों के रूप में या समर्थकों के रूप में करते हैं। सभी कमेंट कीजिएगा। आंसर आ चुका है, फीडबैक आ चुका है कि अधिगम में जो है माता-पिता की जो भूमिका होती है उनके बच्चों में विकास को कैसे चिन्हित करते हैं, एक प्रशिक्षकों के रूप में चिन्हित करते हैं। पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला प्रश्न, तेरहवां प्रश्न है। बहुत ही अच्छा प्रश्न पूछा गया है, ध्यानपूर्वक समझिएगा क्योंकि आपका फीडबैक सर्वोपरि है, सर्वमान्य है। बाल विकास के निम्नलिखित में से कौन सा सिद्धांतकार उत्तेजना प्रतिक्रिया अधिगम से संबंधित नहीं होगा? पावलोव, जेबी वाटसन, गैसेल, हेल। तो आप सभी लोग जानते हैं कि बाल विकास में सिद्धांतकार उत्तेजना प्रतिक्रिया अधिगम का सिद्धांत पावलोव है, जेबी वाटसन और हल है, लेकिन आपका गैसेल नहीं होगा, इसलिए हमारा according to questions C option दोस्तों सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, उद्दीपन अनुक्रिया का सिद्धांत किसने किया? पावलोव, थॉर्नडाइक, स्किनर, कोहलर ने। सभी कमेंट कीजिएगा, फीडबैक कीजिएगा। हम बात कर रहे हैं उद्दीपन अनुक्रिया सिद्धांत की बात करेंगे तो सभी को पता होगा हम किसकी बात कर रहे हैं, थॉर्नडाइक महोदय की बात करेंगे। और थॉर्नडाइक की बात की जाती है तो बहुकारक का सिद्धांत किसने दिया? थॉर्नडाइक महोदय ही ने दिया था। और एक कारक में बिने, टर्मन और स्टर्न आ जाते हैं, द्विकारक में स्पीयरमैन आ जाते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा नियम थॉर्नडाइक के सीखने के गौण नियम में शामिल नहीं है? देखिए सभी लोगों को पता है थॉर्नडाइक ने दो नियम दिए, एक था मुख्य नियम, तत्परता का नियम, प्रभाव का नियम, और एक कौन सा है सभी लोग बताइए, अभ्यास का नियम। तत्परता, प्रभाव, अभ्यास, तीन हमारे नियम जो है मुख्य नियम है और गौण नियम पांच है। तो इसी में बता रहा है कि कौन नियम जो है शामिल नहीं किया गया है। देखिए गौण नियम में सादस्ता का नियम है, बहुप्रतिक्रिया का नियम है आपका, क्या मैं सही कह रहा हूँ? और इसके बाद आपका आंशिक क्रिया का नियम भी है। किसकी बात करेंगे? थॉर्नडाइक महोदय की बात कर रहे हैं।
तो आपका जो क्रिया प्रतिक्रिया का जो नियम दिया गया है, ठीक है, जो डी ऑप्शन दिया गया है, यह हमारे थॉर्नडाइक महोदय की बात करें, यह है आपके जो उनका सिद्धांत है उसमें आपका यह नहीं आएगा। तो I hope आप लोग समझ गए होंगे कि थॉर्नडाइक के जो दो नियम हैं, तीन नियम हमारे जो मुख्य नियम कहलाते हैं, तत्परता का प्रभाव का अभ्यास का नियम कहलाता है, और इसके बाद जो हमारे गौण नियम है वह पांच नियम है, जो तीन नियम आपके स्क्रीन पर दिए हुए हैं और बाकी दो नियम आने वाले प्रश्न में आपको बता दिया जाएगा। साथियों, अधिगम प्रक्रिया उद्दीपन एवं किसके बीच की संगति होती है? उद्दीपन एवं पूर्व अनुभव, उद्दीपन एवं व्यवहार, उद्दीपन एवं अनुक्रिया या उद्दीपन एवं पशु। तो सभी लोग जानते हैं अधिगम प्रक्रिया उद्दीपन एवं अनुक्रिया की बात करेंगे, अर्थात सी ऑप्शन की बात करेंगे। अधिगम प्रक्रिया में उद्दीपन एवं क्या है, अनुक्रिया के बीच संगति होती है। आइए देख लेते हैं अगला प्रश्न। स्क्रीन पर क्या पूछा गया है, ये भी बेहतरीन लाजवाब प्रश्न है और इस प्रश्न का I hope answer आप सभी को पता होगा, क्योंकि हम इसका डिटेल जो है पिछले क्वेश्चन में आपको बता चुके हैं कि थॉर्नडाइक का कौन सा नियम सीखने में पुरस्कार और दंड के महत्व को बताता है। देखिए, थॉर्नडाइक ने तत्परता, प्रभाव और अभ्यास का नियम दिया। अगर भूल जाए तो ये ध्यान दीजिएगा कि किसी, ए, किसी पर प्रभाव डालना है तो तत्पर होकर अभ्यास करना पड़ेगा। थॉर्नडाइक महोदय जी ने कहा है कि किसी पर अगर आपको प्रभाव डालना है तो तत्पर होकर अभ्यास करना पड़ेगा। अर्थात थॉर्नडाइक का ऐसा नियम जो सीखने में पुरस्कार और दंड के महत्व को बताता है वह साथियों प्रभाव का नियम। बी ऑप्शन सही हो जाएगा। अठारहवां प्रश्न क्या दिया गया है? अधिगम कार्य के लिए विद्यार्थियों की तत्परता का आकलन करना शिक्षकों के लिए कठिन है, क्योंकि देखिए आप सभी लोग भावी अध्यापक अध्यापिकाएं हैं, शिक्षक बंधु हैं, तो अधिगम के कार्य के लिए विद्यार्थियों के तत्परता का आकलन करना आपके लिए कठिन क्यों हो सकता है? क्योंकि तत्परता के सभी तत्व एक साथ परिपक्व नहीं होते। बिल्कुल सही बात है, पहला ही ऑप्शन हो जाएगा, क्योंकि तत्परता के जो सभी तत्व होते हैं वह एक साथ परिपक्व नहीं होते, इसलिए विद्यार्थियों की तत्परता का आकलन करना शिक्षकों के लिए कठिन कार्य हो जाता है या कठिन हो जाता है, क्योंकि सभी विद्यार्थियों का एक साथ परिपक्व नहीं होते हैं। अगला प्रश्न है, क्या प्रश्न पूछा गया, ध्यानपूर्वक समझिएगा कि जब बालक सीखने के लिए तैयार होता है तब वह जल्दी व प्रभावशाली तरीके से सीखता है। यह सिद्धांत प्रतिपादित किया है थॉर्नडाइक, स्किनर, पावलोव, कुर्ट लेविन की बात करेंगे। तो आप सभी लोग जानते हैं कि जब बालक सीखने के लिए तैयार होता है तब वह जल्दी व प्रभावशाली तरीके से सीखता है। यह सिद्धांत थॉर्नडाइक द्वारा प्रतिपादित किया गया था।
आइए देखते हैं अगला प्रश्न, ट्वेंटी नंबर प्रश्न है। इसके बाद दस प्रश्न और करेंगे क्योंकि twenty plus ten equal to thirty, तीस महत्वपूर्ण लाजवाब क्वेश्चंस करने जा रहे हैं। और आपको सभी को तो होगा टोटल बाल विकास के हम पच्चीस सौ प्रश्नों का यह एमसीक्यूज क्लास चला रहे हैं, पच्चीस सौ प्रश्नों का। जी हाँ दोस्तों, जहां पर आपका तीस में से तीस सिलेक्शन सर्वोपरि होगा। ध्यान दीजिएगा, जब अध्यापक एक छात्र को सफलता का एहसास कराता है तो वह उपयोग कर रहा होता है। यानी जब आप एक अपने बच्चों को, अपने बालक बालिकाओं को सफलता का एहसास करा रहे हैं, जैसे आपको एहसास हो रहा होगा जब आप सारे चीज़ें, सारे सब्जेक्ट पढ़ लेते हैं तो आपको एहसास क्या होता है, मेरा सिलेक्शन होगा, एहसास हो रहा है आपको केवल। तो यह यहाँ पर किसका उपयोग हो रहा है, तत्परता का, अभ्यास का, प्रभाव का नियम या मानसिक तत्परता का नियम। तो अगर आपको एहसास हो रहा है अर्थात प्रभाव हो रहा है, अर्थात प्रभाव के नियम की बात करेंगे। तो जब अध्यापक एक छात्र को सफलता का एहसास करा होता है तो वह प्रभाव के नियम करा रहा होता है या प्रभाव के नियम का उपयोग कर रहा होता है। अगला प्रश्न है, एक कॉलेज जाने वाली लड़की ने फर्श पर कोट फेंकने की आदत डाल ली। हमेशा जैसा देखा जाता है कहीं से भी कॉलेज से या स्कूल से आते हैं तो बस ठीक है, तो कॉलेज की लड़की है तो भैया थोड़ा बहुत तो हाईलाइट तो होना ही है, सभी के लिए नहीं बता रहा हूँ, होता है, नॉर्मल तौर पर बात कर रहे हैं, कुछ होते हैं, सबकी बात नहीं कर रहे हैं। तो फर्श पर कोट फेंकने की आदत डाल ली तो लड़की की माँ ने उससे कहा कि कमरे के बाहर जाओ और कोट को खूंटी पर टांगो। लड़की अगली बार घर में प्रवेश करती है तो कोट को हाथ पर रखकर अलमारी की तरफ जाकर कोट को खूंटी पर टांग देती है। तो यह उदाहरण क्या होगा, अर्थात पहले जो फेंक देती थी लड़की तो मतलब उसकी कोई टोका टोका नहीं होगा, जब उसकी माँ ने कहा तो वह करने लगी। अर्थात जो ये एग्जाम्पल है, उदाहरण है, यह हो जाएगा उद्दीपन अनुक्रिया अधिगम का, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा सीखने के नियम में सम्मिलित नहीं होगा। देखिए हम पढ़ चुके हैं सीखने के नियम में हमारा जो मुख्य नियम में ए, हमारा क्या आता है, अभ्यास का नियम, तत्परता का नियम, प्रभाव का नियम आता है, जो कि थॉर्नडाइक महोदय ने दिया। खेल का नियम आपका नहीं आता है, इसलिए हमारा अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन जो है सी ऑप्शन सही हो जाएगा। अब बात कर रहे हैं अगले प्रश्न की। साथियों तत्परता का नियम किसने दिया? ईपी पावलोव ने, एबिंगहास ने, थॉर्नडाइक ने या स्किनर महोदय ने दिया? तो तत्परता के नियम की जब भी बात की जाती है तो थॉर्नडाइक महोदय का नाम सर्वोपरि आ जाता है। अगला प्रश्न है, प्रयास व त्रुटि में सबसे महत्वपूर्ण क्या होता है? अभ्यास, प्रेरणा, लक्ष्य या वाद विवाद की बात कर रहे हैं। तो प्रयास व त्रुटि में जो सबसे महत्वपूर्ण होता है साथियों वह होता है लक्ष्य। ध्यान दीजिएगा, प्रयास एवं त्रुटि में सबसे महत्वपूर्ण क्या होता है? लक्ष्य होता है।
अगला प्रश्न है, सीखने के प्रयास व भूल के सिद्धांत के प्रतिपादक कौन है? कोहलर, थार्नडाइक, पावलोव, स्किनर। तो सभी लोग जानते हैं जब भी हम प्रयास से त्रुटि की बात की जाते हैं, प्रयास एवं भूल के सिद्धांत की बात की जाते हैं, थार्नडाइक महोदय का नाम सर्वोपरि आता है। बी ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, थार्नडाइक का सिद्धांत जो है इनमें से किस वर्ग के तहत सूचीबद्ध किया जाता है? व्यवहारिकता के सिद्धांत, ज्ञानात्मक के सिद्धांत, मनोविश्लेषण का सिद्धांत या इनमें से कोई नहीं। आप सभी लोग जानते हैं कि थार्नडाइक का सिद्धांत जो है इनमें से किस वर्ग के तहत जो है सूचीबद्ध किया जाता है, वह साथियों व्यवहारिकता के सिद्धांत की बात करेंगे। पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। सीखने के नियम के प्रतिपादक कौन है? हम सभी लोग जानते हैं हम किसकी बात कर रहे हैं, थार्नडाइक महोदय की बात कर रहे हैं। अगला प्रश्न है, अधिगम में जो है किसने प्रभाव का नियम दिया? तो सभी को पता होगा अधिगम में जो है प्रभाव का नियम किसने दिया? तो थार्नडाइक महोदय ने दिया जा। अभ्यास का नियम, प्रभाव का नियम, तत्परता का नियम, ये तीनों नियम जो है थार्नडाइक महोदय जी ने दिया। अगला प्रश्न है, अधिगम में प्रयत्न व भूल के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया? ईपी पावलोव, हेगार्टी, थार्नडाइक, हल की बात करेंगे। तो सभी लोग जानते हैं प्रयत्न भूल की बात करें, ठीक है, प्रयत्न त्रुटि की बात करें, सभी को पता होगा थार्नडाइक महोदय की बात करेंगे। तीसवां प्रश्न है साथियों, सीखने के नियम किसने दिया है? ईपी पावलोव ने, स्किनर ने, थार्नडाइक ने, कोहलर ने। ये सारे प्रश्न पूछे गए प्रश्न हैं। तो सीखने के नियम किसने दिए हैं? थार्नडाइक महोदय जी ने दिए। और आइए मॉक क्वेश्चन आज का क्या है जान लेते हैं। साहचर्य नियम है समानता का नियम, वैषम्य का नियम, समीपता का नियम या उपरोक्त सभी। तो उपरोक्त सभी में लालच मत पड़िएगा कि उपरोक्त सभी दिया गया तो वही होगा, ठीक है, भेड़ की तरह मत जाइएगा, क्योंकि मैं वोट बैंक में देखता हूँ, आप लोग गलत मत समझिएगा। फॉर एग्जाम्पल एक मोटिवेशन के तौर पर वोट बैंक जिसमें अधिक होता है आप लोग उसी पे करते रहते हैं, ऐसा नहीं, अपने मन और अपने शक्ति, अपने चिंतन मनन से वहाँ पे कमेंट कीजिए, ठीक है, अपने बुद्धि स्तर से कमेंट कीजिए, क्योंकि एग्जाम टाइम में आपका ही बुद्धि स्तर काम आएगा। ये जो लोग कमेंट कर रहे हैं लोगों के पीछे मत भागिए, खुद अपने आप में क्या है अपने को मोटिवेट कीजिए, अपने आप के मानसिक स्तर को क्या है प्रगति कीजिए, अपने बुद्धित्व को बढ़ाइए। जब आप आपका बुद्धित्व बढ़ेगा तो आपका करियर बनेगा, आपको सिलेक्शन मिलेगा। और एक गारंटी के साथ कहता हूँ साथियों, अगर आप डेली क्लास करते हैं, आपका बुद्धित्व जो है अपने तरीके से, अपने माइंडसेट से आप प्रत्येक प्रश्न का फीडबैक करते हैं तो आउट ऑफ 150 में से 125 आपको कोई नहीं रोक सकता, कोई आंधी तूफान कुछ नहीं, क्योंकि ये एग्जाम फतेह करत है और एग्जाम फतेह करत एग्जाम फतेह होकर ही रुकता है। और ठीक है, तो चलिए मैं मिलता हूँ जल्दी नेक्स्ट क्लास पर। सभी मित्रों को जय हिंद, वंदे मातरम, धन्यवाद सभी का।